हेलो फ्रेंड्स, आज है फिर से हम गर्मा गर्म न्यूज़ के साथ। सबसे पहले टेक न्यूज़ में हम बात करेंगे। डिजिटल चैट स्टेशन के एक ट्वीट से पता चला है कि Oppo का आने वाला फाइंड शायद X4 model में आपको 18 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिल सकता है और शायद हमको यही सेम चीज़ हमको वन प्लस के 10 सीरीज में भी देखने को मिल सकती है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है मोटो के जी सीरीज़ की तरफ से। मोटो जल्द ही मार्केट में अपने जी सीरीज़ के नए फ़ोन लॉन्च कर सकता है। मोटो का G41, मोटो का G51 और मोटो का G71 हमको मार्केट में जल्दी देखने को मिलने वाले हैं। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही वो निकल के आ रही है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग के एक रूमर से हमको पता चला है कि सैमसंग का शायद 2022 में आने वाले Galaxy Z fold 4, Galaxy Z flip 4 में हमको अंडर डिस्प्ले कैमरा देखने को मिल सकता है। और जो नेक्स्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है Redmi के तरफ से। Redmi ने एक पोल सर्वे किया था जिसमें उसने 2K display के बारे में हमको देखने को मिला है, तो शायद Redmi जल्दी अपने फ़ोनों के अंदर 2K display लेके आने वाला है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है मोटोरोला की तरफ से। मोटोरोला ने अपना Moto G power 2022 launch कर दिया। इसके कुछ फीचर्स है सामने निकल के आए वो है, इसमें आपको मिलेगा हीलियो का जी थर्टी सेवन का प्रोसेसर। बात करें इसके डिस्प्ले की, इसमें आपको मिलेगी 6.5 इंच के डिस्प्ले, जिसका जो रिफ्रेश रेट होगा वो होगा 90 हर्ट्ज और इसमें आपको ट्रिपल कैमरा का स्लॉट मिलेगा बैक में। इसमें आपको मेन कैमरा 15 मेगापिक्सल का मिलेगा और बात करें सेल्फी कैमरे की, इसमें आपको 8 एमपी का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। और बात की करें हम बैटरी की, इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलने वाली है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है वो भी मोटोरोला की तरफ से है। मोटोरोला का मोटो एज थर्टी एक्स का जो एन टू टू स्कोर निकल के आया है वो 8 लाख से ऊपर निकल के आया है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है Oppo के Reno 7 Pro के बारे में। ये गीगा बेंच पे विजिट हुआ है। इसमें हमको एट जी बी की रैम और हमको डायमेंसिटी 1200 का प्रोसेसर देखने को मिला है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही वो निकल के आ रही है Oneplus10 pro की तरफ से। ये हमको पहले शायद चाइना में देखने को मिलेगा जनवरी से फरवरी के महीने में, और उसके बाद ये हमको मार्च से अप्रैल के बीच में हमको ये ग्लोबली देखने को मिलेगा। तो शायद ये इंडिया में मार्च से अप्रैल के बीच में ही आएगा। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है वो Apple की तरफ से निकल के आ रही है। Apple अपना एक प्रोग्राम चालू करने वाला है जिसका नाम होगा Apple सेल्फ सर्विस प्रोग्राम। इसमें क्या होगा कि आपको कोई भी रिपेयरिंग पार्ट अपने फ़ोन के लिए परचेज़ करना होगा, आप उसको परचेज़ करके खुद से आप उसको रिपेयर कर सकते हैं। यानी कि आपको अपने जो Apple के सेंटर पे जाके उसका सर्विस के लिए पे नहीं करना पड़ेगा, आपको सिर्फ पार्ट्स के लिए पे करना होगा और आप उसको खुद आके अपने खुद से इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो आज की टेक न्यूज़ यहीं पे खत्म होती है। फिर मिलेंगे आपको नेक्स्ट एपिसोड में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको ऐसी गर्मा गर्म टेक न्यूज़ रोज़ देखने को मिलते रहे। तब तक के लिए थैंक यू.